Hello friends, welcome to ADDA IAS। आज हम इस video में देखेंगे कि सुनील कुमार धनवंता जी ने upsc 2020 में आ, एक अच्छा रैंक Hindi madhyam से प्राप्त किया और उन्होंने जो है कि काफ़ी संघर्ष किया और जो है कि Hindi madhyam से upsc का exam clear किया। इनका जो है कि सामान्य अध्ययन की copy को आज हम इस video में देखेंगे और जानेंगे कि इन्होंने उत्तर में या आंसर राइटिंग कैसे किया और उनसे सीखेंगे कि हम अपने उत्तर को कैसे और अच्छा बना सकें। ठीक है, तो शुरू करते हैं। ये सुनील कुमार धनवंता जी की copy है। इन्होंने दृष्टि में जो है कि ये एडमिशन लिया था और ये सामान्य अध्ययन की copy सुनील कुमार धनवंता, ठीक है, दृष्टि का है। आइए देखते हैं। और ये Hindi madhyam, सबसे बड़ी बात Hindi madhyam से थे और इनकी अब हम copy को देखते हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या था। तो पहला क्वेश्चन था कि प्राचीन एवं मध्ययुगीन भारत में विद्यमान अधिकांश कला और वास्तुकला के अवशेष अभी भी शेष हैं जो कि प्रकृति में धार्मिक हैं, परीक्षण कीजिए। Most of the art and articulture remain that survive from ancient and medieval India are religious in nature, examine. ठीक है, तो इन्होंने जो है कि देखिए उत्तर में क्या लिखा है कि प्राचीन काल एवं मध्यकालीन भारत में अनेक कलाओं व वस्तुओं कलाओं व वास्तुकलाओं का अभाव था एवं विकास हुआ, जिनके उद्भव एवं विकास हुआ, जिनके अवशेष आज भी हमें प्राप्त होते हैं। ठीक है, इन्होंने जो है कि एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दिया ये। ठीक है, अब इनकी शुरुआत होती है ये जैसे कि प्राचीन भारत, तो प्राचीन भारत में ये बता रहे हैं कि कलात्मक अवशेष कहाँ कहाँ से, तो भीमबेटका की चित्रकला से सिंधु सभ्यता की कलाएं, साहित्यिक कृतियाँ, वेद पुराण, ठीक है, ये सब करके इन्होंने बताया। और फिर आगे चलते हैं वास्तुकला के अवशेष। ठीक है, तो सिंधुकालीन नगर व्यवस्था, फिर गुप्तकालीन मंदिर, फिर इन्होंने आगे बताया, चलिए देखते हैं वास्तुकला के अवशेष मध्यकालीन भारत, मध्यकालीन भारत में कलात्मक अवशेष, जहांगीर की चित्रकला, मतलब पॉइंटर फॉर्म में ये जो है कि इन्होंने बताया है। ठीक है, और लास्ट में अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इनका।
आधुनिक भारत के निर्माण में ईश्वर चंद्र विद्यासागर के योगदान की चर्चा कीजिए। और हाँ, ये मॉडर्न हिस्ट्री से क्वेश्चन, ईश्वर चंद्र विद्यासागर के योगदान की चर्चा कीजिए। अब ईश्वर चंद्र विद्यासागर के योग क्या योगदान क्या था कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर कला के आ, कल कलकत्ता के निवासी थे। इन्होंने सामाजिक सुधार के अनेक क्षेत्रों में अपना प्रमुख योगदान दिया, जिसमें सती प्रथा विरोध, विधवा पुनर्विवाह समर्थन, बाल विवाह विरोध इत्यादि प्रमुख थे। तो इन्होंने जो है कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर के बारे में जो है बताया, ठीक है। और फिर आगे देखते हैं, ये जाति प्रथा के विरोधी थे तथा अस्पृश्यता के कलंक मानते थे, ठीक है। इन्होंने विधवा पुनर्विवाह, ये देखिए अंडरलाइन भी इन्होंने किया है। अब विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अट्ठारह सौ छप्पन को पारित कराने में इनकी सफल भूमिका रही। तो यही ईश्वर चंद्र विद्यासागर का योगदान जो क्या था वो इन्होंने बताया। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे इनके और देखते हैं। अब इनका क्वेश्चन ये उठाते हैं, देखिए इन्होंने जो है डायग्राम के माध्यम से अपने उत्तर को समझाने का प्रयास किया कि ऊष्मा की प्राप्ति, चक्रवात में तीव्रता, चक्रवात की तीव्रता में वृद्धि, धीरे धीरे पूर्ण विकास व चक्षु भित्ति के विकास के कारण मूसलाधार वर्षा। अच्छा, ये जो है इन्होंने चक्रवात को बताया हुआ है, ठीक है। अच्छा, भूमि पर जाने पर चक्रवात का नाश, ये आपका क्वेश्चन था। क्वेश्चन ये था, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के निर्माण को स्पष्ट कीजिए। अब बंगाल की खाड़ी चक्रवातों के लिए अधिक प्रवण क्यों है, यानी कि अधिक बंगाल की खाड़ी में ही चक्रवात क्यों आते हैं, विवेचना कीजिए। और उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के बारे में, ठीक है, तो उसके बारे में इन्होंने जो है पॉइंटर फॉर्म में लिखा। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का निर्माण, तापमान बताया, कोरियालिस बल की उपस्थिति बताई, केंद्र में वायु का अवरोहण, फिर बताया निर्माण प्रक्रिया, पॉइंटर फॉर्म, हेडिंग आप सब लिख सकते हैं, ठीक है। वाष्पीकरण के द्वारा संघनन होने के कारण ये आँख का निर्माण, मतलब इम्पोर्टेंट जो है कि इसको दर्शाया, और ये इन्होंने इसमें डायग्राम बनाया। फिर चलते हैं इनके नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आइए देखते हैं। सूखे तथा बाढ़ की दोहरी समस्या का समाधान नदियों को जोड़ना है। सरकार की राष्ट्रीय नदी जोड़ परियोजना के संदर्भ में विश्लेषण कीजिए। अब ये ज्योग्राफी से क्वेश्चन जीएस फर्स्ट, ठीक है। तो नदियों को जोड़ने का सर्वप्रथम विचार उन्नीस सौ बासठ में आया, ये डेट लिखना जरूरी, ठीक है। राष्ट्रीय नदी जोड़ परियोजना के अंतर्गत देश में एक जलग्रिड बनाने की योजना है, ठीक है। ये नदियों को जोड़ने के सर्वप्रथम विचार इन्होंने बताया। मतलब अगर हम क्या बोलते हैं कि ये इसकी बात करें तो प्रस्तावना, ठीक है। उसके बाद जो है कि इन्होंने इसमें देश की उत्तरी नदियों को प्रायद्वीपीय नदियों व आपस में भी इन इन क्षेत्रों की नदियों को जोड़ने का विचार है, उसके बारे में इन्होंने बताया, ठीक है। अब इस परियोजना के लाभ बता रहे हैं ये, ठीक है, इसमें पॉइंटर में। फिर चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इनका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है इनका, भारत में गरीबी का ठिकाना ग्रामीण से शहरी क्षेत्रों में स्थानांतरित हो रहा है, टिप्पणी कीजिए, ठीक है। तो इस पर टिप्पणी करना था कि शहरी गरीबी के केंद्र मलिन बस्तियाँ, माने शहर में गरीबी कहाँ कहाँ है तो उसके बारे में इन्होंने बताया, ठीक। और गांव में गरीबों का शहरी क्षेत्रों की ओर प्रवास मतलब क्यों हो रहा है उसके बारे में बताया। और फिर इन्होंने जो है कि उपाय बताए। देखिए कारण क्या रहा है। अच्छा, भारत में जाति तथा आर्थिक असमानता के मध्य संबंध स्थापित कीजिए। जाति असमानता के उन्मूलन हेतु अभिकल्पित कुछ नीतिगत उपायों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो ये जाति असमानता, शूद्र जातियों पर व्यवस्था करने पर रोक, व्यवसाय करने पर व्यवसाय करने पर रोक, केवल उनसे अनार्थिक कार्य ही कराए जाते थे, इसलिए शूद्र जातियां गरीब रह जाती हैं, ठीक है। अब जाति असमानता को बताया इन्होंने, ये जीएस फर्स्ट के जो है कि आपका सोशल इशू से है, ठीक है। अब बताया उपाय, अंतर्जातीय विवाह, ठीक है। फिर चलते हैं नेक्स्ट, इनका नेक्स्ट क्वेश्चन है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम लें, भारत में स्मार्ट शहरीकरण की आवश्यकता है। इस कथन के आलोक में भारत में शहरीकरण से संबंधित मुद्दों और चुनौतियों का विश्लेषण करें। अब भारत में स्मार्ट शहरीकरण की आवश्यकता है, अब इसको जो है कि ये भी सोशल इशू से, तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या का लगभग इकतीस परसेंट भाग शहरों में निवास करता है। ये डाटा दिया इन्होंने, तो डाटा भी जरूरी है। अब चलते हैं, इसके बाद इन्होंने बताया कि भारत में शहरीकरण से संबंधित मुद्दे और चुनौतियाँ, जो क्वेश्चन में था उसको डायरेक्ट इसको इन्होंने टैकल किया। ये देखिए मुद्दे और चुनौतियाँ, ठीक है, तो इसको इन्होंने अपने उत्तर में लिखा। नेक्स्ट चलते हैं, अब देखिए इन्होंने जो है कि एक छोटा सा डायग्राम बना के एक क्वेश्चन को हल किया है। और डायग्राम ये है कि स्मार्ट शहर, स्मार्ट अवसंरचना, ईज ऑफ लिविंग, स्मार्ट प्रौद्योगिकी व सेवाएं, स्मार्ट शहर की विशेषता होती है, स्मार्ट अवसंरचना, लोगों की सक्रिय भागीदारी होती है। तो स्मार्ट शहर की विशेषता ये होती है, ठीक है। फिर आगे चलते हैं और देखते हैं कि इन्होंने जो है कि अपने आंसर राइटिंग में और क्या कुछ खास किया। ये हिस्ट्री का एक क्वेश्चन उठाते हैं कि ब्रिटिश सरकार द्वारा समय समय पर प्रस्तावित संवैधानिक सुधार हमेशा अधूरे व अत्यधिक देरी से होते थे, विशेष रूप से मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों के संबंध में विवेचना कीजिए। अब क्वेश्चन जो है कि दो दो फ्रेम में है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार और समय समय पर प्रस्तावित संवैधानिक सुधार हमेशा अधूरे व देरी से होते थे, ठीक है। तो इन्होंने जो है कि इसको टैकल करने के लिए कैसे किया ये देखते हैं कि औपनिवेशिक ब्रिटिश सरकार से पहले, ठीक है, तो औपनिवेशिक ब्रिटिश सरकार से पहले तो कंपनी के विनिमय के लिए तथा बाद में भारतीयों की मांग की संस्तुति तथा उनके विरोध को दबाने के लिए समय समय पर अनेक सुधार किए। इसने इनमें से प्रमुख हैं, ठीक है। तो उसको बताइए, देखिए ये इनका हो गया प्रस्तावना, इंट्रो, ठीक है। और उसके बाद इंट्रो देने के बाद इन्होंने फिर बताया कि रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, चार्टर्ड एक्ट अठारह सौ तेरह, तैंतीस, तिरपन, फिर भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन, परिषद नियम अठारह सौ इकसठ, ठीक है, और फिर मार्लिमेंटो रिफॉर्म, इस तरह से जो है कि इन्होंने इसमें बताया, ठीक। अब चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं कि इन्होंने फिर आंसर में क्या सुधारात्मक प्रयास किए या कौन सी ऐसी चीज़ लिखें कि हमारा भी सिलेक्शन हो सके और हम भी आईएएस बन सकें। अब ये है वर्ल्ड हिस्ट्री से एक क्वेश्चन, फांसीवाद, फांसीवादी शक्तियों के तुष्टिकरण की पश्चिमी नीति द्वितीय विश्व युद्ध का कारण बनी, परीक्षण कीजिए। तो फांसीवादी नीतियाँ, तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद यूरोप में फांसीवादी शक्तियों का जन्म हुआ। इटली में यह मुसोलिनी के नेतृत्व में फल फूल रही थी। इसका जन्म मुख्यतः यूरोप की साम, साम्यवादी विचारधारा से बचने के लिए हुआ था। अब इन्होंने अपने इंट्रो में जो है कि एकदम स्पष्ट बता दिया है कि फांसीवादी जो है कि शक्ति का उदय जो हुआ वो कैसे हुआ, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं कि फांसीवादियों की प्रमुख विशेषताएं फिर बताएं इन्होंने कि फांसीवादियों की क्या विशेषताएं थी। और यह अधिक अधिनायकवादी विचारधारा, लोकतांत्रिक साम्यवादी विचारधारा के विरोधी, ठीक है। और फिर इस तरह से इन्होंने, अब चलते हैं नेक्स्ट, कोई अदर क्वेश्चन लेते हैं और देखते हैं फिर।
इनका हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं और देखते हैं। वैश्विक, वैश्वीकरण ने राज्यों की भू-, भूमिका को परिवर्तित किया है और विकासशील देश के संदर्भ में इसके प्रभाव की समालोचनात्मक मूल्यांकन करें। वस्तुओं और सेवाओं, संस्कृति, व्यक्ति, विचारधारा इत्यादि के निर्बाध हैं। वैश्विक आदान प्रदान की वैश्वीकरण की संज्ञा दी जाती है। यह स्मिथ के लेजस फेयर के सिद्धांत पर आधारित होता है। इन्होंने अपने इंट्रो में जो है कि ये बता दिया कि वैश्वीकरण क्या है, ठीक है। फिर उसके बाद वै-, विकासशील देशों को भी वैश्वीकरण से सकारात्मक एवं नकारात्मक दोनों रूपों में प्रभावित किया तथा परंपरागत राज्य की भूमिका जो कि संरक्षणकर्ता और विनिमय विनियामक की होती थी उसको परिवर्तित कर सुविधानुसार की मतलब सुविधा प्रदाता, सुविधा प्रदाता अब हो गई की भूमिका कर दी गई है, ठीक है। तो इस तरह से इन्होंने जो है कि विकासशील देशों को भी टैकल किया इसमें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है। तो वैश्वीकरण ने राज्यों की भूमिका को परिवर्तित किया है, अब विकासशील देश भी, तो वैश्वीकरण की इन्होंने वो भी बताया वैश्वीकरण क्या है, फिर विकासशील देश को टैकल किया, ठीक है। तो इस तरह से इन्होंने इस आंसर को लिखा। अब इसके नेक्स्ट क्वेश्चन को लेते हैं हम और जानते हैं कि कैसे। नेक्स्ट क्वेश्चन इनका ये है कि आइए देखते हैं कि लैंगिक, लैंगिक न्याय उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि धार्मिक स्वतंत्रता। भारत की हाल की गतिविधियों के संदर्भ में विश्लेषण कीजिए। अब ये लैंगिक न्याय, इसमें एक कीवर्ड ये हो गया और धार्मिक स्वतंत्रता ये कीवर्ड, ठीक है। सबसे पहले इसमें कीवर्ड, अगर क्वेश्चन छोटा हो तो उसमें कीवर्ड छांट लेना चाहिए, ठीक है। अब आते हैं कि इन्होंने कैसे देखते हैं कैसे हल किया इसको। लैंगिक न्याय उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि धार्मिक स्वतंत्रता। भारत की हाल की गतिविधियों के संदर्भ में विश्लेषण करें। अब भारत के संदर्भ में इसको संदर्भ जो है कि विश्लेषित करना है। तो हाल ही में केरल के सबरीमाला में, अब देखिए इन्होंने करंट का एग्जाम्पल दिया है कि हाल ही में केरल के सबरीमाला में महिलाओं के मंदिर प्रवेश मुद्दे पर लैंगिक न्याय एवं धार्मिक स्वतंत्रता के सिद्धांतों के बीच विवाद देखने को मिला। ये करंट का मुद्दा था और इसने जो है कि इसको डाला, लैंगिक समानता से जो जुड़ा था केरल का सबरीमाला मंदिर, ये सारे आप लोग जान रहे होंगे, ठीक है। अब अनेक विद्वानों का मानना था कि मंदिर में महिलाओं को प्रवेश नहीं मिलना चाहिए क्योंकि इस प्रथा का संबंध धर्म से है तथा संविधान के अनुच्छेद पैंतीस, पैंतीस, पच्चीस से लेकर अट्ठाईस में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है तथा उसकी रक्षा होनी चाहिए। इस तरह से सेकंड पैरा में लिखा है, परंतु दूसरे पक्ष का मानना था कि यह प्रथा महिलाओं के विरुद्ध है तथा उनके समानता के मौलिक अधिकार का उल्लंघन करता है। इसे विद्वानों ने जीवन के अधिकार तथा स्वतंत्रता के अधिकार से भी जोड़ा। मतलब इन्होंने तुलनात्मक अध्ययन करते हुए इस आंसर को टैकल किया है, क्वेश्चन को, ठीक है। तो इसमें सीधे सीधे पूछा कि लैंगिक न्याय और धार्मिक स्वतंत्रता से कैसे जुड़ा हुआ है, तो इसको जो है कि इन्होंने तुलनात्मक जो है कि अध्ययन करके या तुलनात्मक रूप में लिख के तब इसको टैकल किया।
तो ये था सुनील कुमार धनवंता जी की कॉपी, ठीक है, और इनकी राइटिंग भी सही है। तो कुल मिला के अगर हम देखें तो आंसर राइटिंग में आ, तीन पॉइंट इसमें अगर हम निकालें तो हमें ये समझ में आता है कि एक तो पहला क्वेश्चन को तोड़ के देखा जाए, अगर क्वेश्चन ज़्यादा बड़ा हो तो उसको कई भाग में बांटा जाए। दूसरा, हम पॉइंटर फॉर्म में भी लिख सकते हैं और जो है कि अंडरलाइन भी कर सकते हैं, पॉइंटर फॉर्म में भी लिख सकते हैं। और तीसरी चीज़ ये है कि छोटे-छोटे पैराग्राफ में और अपनी प्रस्तावना बनाते हुए लिखें, ठीक है, छोटे-छोटे पैराग्राफ में और प्रस्तावना सबसे पहले, और जो कीवर्ड हो उसका जो है कि उसको ज़रूर परिभाषित करें, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।